हेलो गाइस बेल गाम बेक्ट चेल्ड मेडिकोस तो यार आज का जो अपना टॉब्यक होने वाला है वो होने वाला है डाइबिटीस मलाइटस के उपर ठीक है कि डाइबिटीस मलाइटस क्या होता है और उसके क्लास्फिक्शन पढ़ेंगे यार अपन तीक है कॉस भी पढ़े आपको प्रोवाइट करवा रहा हूं है आप जाके नोटस वहां से ले सकते हो लिंक बगएरा टेली राम चलिके डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी आपको चलो आज के स्टार्ट करते हैं अपने डायविटीश मलाइटस टीक है क्या होता है डियाविटीश मलाइटस एजा मेताबॉलिक डिसीज तीक है मोर एप्रोप्रियेटली अडिसॉडर ओफ फ्यूल मेताबॉल्स फ्यूल वाडवली मतलब की कहां पर कार्वाइड़ेट्स की मेताबॉल्स की की डिसॉडर होता है तीक है क् से क्लासिवाइडिस मेल यूष मालें बेस्ट और क्लासिफ़िक्षाइड गिसिलार्मेंन तुल्स न द्रिद्ट अब मतलब की इसका जव अपन क्लासिफिक्षेटैं और करते तो एक तो होता हुआ इन्सुलिन डेपेंडेंट्स डाइबटीस मिलाइटप्स ज्रीओ इसका दूसरा नाम और जुबे लिए लिए इस दाइबटीस तीक है मतलब कैसा मतलब जो बच्चे होते हैं ना चाइल होट के एज 12 से 15 एर के एज उन में एज चीज देखने को ज्यादा मिलती है इंसुलीन डिपेंडेंट डियामेटिस्मलाइटस ठीक है आगे बात करते हैं टोटल डिफिशेंशी ओफ इंसुलीन सॉरी टोटल डिफिशेंशी ओफ इंसुलीन डियू तू डिस्ट्रक्शन ओफ बीटा सेल्स ती क्या होता है यहां पर यहां पर अपने को इंसुलीन की डिफिशेंशी होती है किस वरस होती है जब बीटा सेल डिस्टक्ट कर जाते हैं पेंक्रियस के, यूँकि वहीं से अपने क्या इंसुलीन मिलता था, किस वएसे हो सकते हैं, ड्रक्स, बाइडस, एंड आटो इम्मुनिटी के वज़े से भी हो सकते हैं, द्यूटू से अपने जैनेटिक वएरियेशन अजाता है, इस वाईसे अपना नोन सेल्फ और सेल्फ में डिफ्रेंशिट नहीं कर पाती है, इस वाईसे खुद को क्या कल देती हैं, डिश्ट्रोइ कल लेते हैं बीटा सेल्स, प्रोटीन्स ओफ ठीक है, इंसुलीन डिपेंड द्यूट्फ द्यूट्फ चाहिए, तरफ भाइस से अब बात करते हैं पर नोन इंसुलेन डिपेंडेंट्ट्फ डिफ मलाइटस जिससे अपन निडध्म भी बोलते हैं तीक है यह अपनी टेक्ट्फ डिफ मलाइटस होती है तीक है जिसको अडल्ट ऑन्सेट डिफ वह बो थो इंसूलिन डिसेटर्स एंड इंसूलीन Nep इंस डिसरेप्टर्स होते हैं यार सेल के उपर तो हां यहांते हैं सीटिविटीस सौने नहीं करते हैं हुआ पर इंसुलिन की नहीं होता है रहुने का ठीक है आगे जिकते हैं इंक्रीज़ देवल ओफ ट्यूमर नेक्रोस्टिसटर तैक ञिर टी अब टीनिया नेक्रोससज अर्फ एंक्रीस हो जाता है एंड रचेस्टिंग the reduction secretion of तीक है अब क्या होता है अपने एक हेहां पर होता है secret क्या adiponectin ठीक है क्या होता है adiponectin ठीक है यह अपनी रिलीज होता है किस से adipocides से ठीक किस के से obvious people से ठीक है cause insulin resistance by impaired the insulin receptor factors function मतलब जो क्या होता है insulin होता है ठीक है उसका कुई resistance होता है ठीक हो resistance क्या होता है imparing insulin receptors functions जो insulin के receptors होते हैं वहाँ पर देक्कत कर देता है इस वहाँ पर resistance developed हो जाता है insulin के लिए ठीक है तो यह कौन करवार अपना एड़ी पॉनेक्टिंट यह चीज आप याद कर ले ना जो कि एड़ी पॉसाइट से अपना रिलीस करवाता है आगे चलते हैं यहाँ आपको comparison बता देता हूं थोड़ा में ठीक है insulin dependent और non-dependent ठीक है जनरल में के होता है prevalence देखा जादो क्या होता है यह होता है क्या 10-20% देखने को मिलती है अपनी को ठीक है लेकिन 80-90% अपने को non-insulin dependent देखने को मिलती है एज की बात करते हैं आर तो एज आप उनसेट जो insulin dependent होती है बच्चों में होती है mostly और जो non-insulin होती है और वो अपनी होती है 35 के अब तीग है और क्या होता है body weight का होता है insulin dependent वे normal और लो होता है लेकिन नोन-insulin में होता है अपना क्या और बैस तीक है यह जर्नल हो गया बायोकेमिकल देखते हैं डेफेक्ट को क्या दखता है अपने को डेफेक्ट का होता है insulin की डिफिशेंस होती है क्यों क्या होने वाला है impairment in the production of insulin by beta cells and or resistance to the target cell तो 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 तर्गेट अपने पास इसको insulin target करने वाल तो उसमें resistance डप्लब्ड हो जाए insulin के लिए ठीक है प्लाज्म insulin क्या होता है decrease और अप्सेंट रहता है insulin independent में ठीक है और लेकिन non-insulin independent क्या normal और increase भी हो सकता है ठीक है यूँकि आप insulin का यूजी नहीं हो पा रहा है तो यह सारे के सारी क्लीनी का लें यह सारे के सारे आपको पढ़ लेना इसमें से ठीक है एक्जाम टाइम के लिए दे रखा यह चार्ट मैंने आपको एक्जाम टाइम पर आपको काफी हल्प करेगा और देखते हैं आपने आपके क्या होता है कभी-कभी diabetes म्लाइटिस शॉती तो वाशे से खिलूकोसेी। यहां यहां का मतलब कने लगता है तो इस कंदिशन लीइनल थ्रस्ट थिए एक ग्लुकुस के लिए कितना होता है 162 रिनेटी ती अगर मांचव लीइनल थ्रस्ट हो जायेगा तो क्या होगा अपनी बोडी में नॉर्मल मांचव तो जो लेवल था ना ठीक है ग्लुकोस का वो अपने रेनल थ्रस्वोल्ट का मैंटेन कर रहा था अगर वहाँ पर अपने रेनल थ्रस्वोल्ट डिक्रीज कर जाता है तो क्या होगा तो अपना जो अप्जोप्शन हो रहा था किड्नी से वो कम हो जाएगा तो क्या होगा ज्य तो डाइबिटीज मतलब डाइबिटीज इसका कोई मतलब नहीं रहता ठीक है एलिमेंटरी गलाइबसूरिया क्या होता है ब्लड ग्लुपोस लेवल राइस रैपिटली आप्टर मील रेजल्टिंग इन इट्स इस्पिलिटिंग ओवर इन टुइन उरेंट क्या होता है जैसे आप खाना खाते हो ना उस टैम्पे का होता है आप ब्लड ग्लुपोस लेवल बढ़ जाता है ठीक है और वो इसको वह क्या वो निकलने लगता अपना उरेंग में देखते हैं ऑब्जाब इन पेशे इसमें क्या मेटावल एक चेंज आते हैं पहला चेंज आता है जो में देता है वह था अपना हाइपर ग्लाइसीमिया ठीक है मतलब कि ग्लुपोस का बढ़ना एलिविशन ओफ ब्लड ग्लुपोस कंसेंट्रेशन इस दा होल मार्क ऑफ अनकंट्रोल डैविटीज तीक है अन देखने को मिलता है तीख इसलिशे क्या होता है अपने को है पर ग्लाइसीमिया की बज़े से अपने को देखने को में दिखी ग्लुपोस टॉक्सिसेटि क्या होता है समय हाई कंसेंटेशन गूपोस घं shipment वहर्न फॉडश हैं छाइपा वह इंप्ष्यान इन्टु यह रिग इंटू इडिए इंटू इडिए रिजल्टिंग दा डिएडरेशन आपकी से पानी बहार निकल के आ जाए क्योंकि भार आपका गुल्पुछ ज्यादा है तो उस ज्यादा कंसेटेशन साइड मुग करेगा वाटर तो वाटर क्या करेगा सेल से निकल के अपनी बोडी में इस बाई उसके कंदिशन अपने को डिए अधरेशन देखने को मिल लाती है बीटा सेल डेमीज्ट वार थफी रेटिकल्स भाइठ्ट इंट्री इस्वार प्रोट में तो इस यहां पे देखने को मिलता है बीटा सेल का डेमेज तो वहता है कीटो एस्ही रिश्म क्या होता ह which offense leads to ketoacidosis मतलब कि fatty acids का mobilization होगा यार इस वह से क्या अपना overproduction होता है ketone bodies का सब पढ़ा रखा है मैंने आपको सब पढ़ा रखा है बस आपको पढ़ने की देरी है तीक है तो overproduction हो जागा ketone bodies का इस वह से अपने को ketoacidosis देखने को मिल सकता है थर्ड बचायर वह अपना क्या hyper triglycerideemia मतलब कि triglyceride जो होते हैं अपने blood में increase हो जाएंगी क्या होता है conversion of fatty acids to triglycerols fatty acids to triglycerols का conversion होता है and the secretion of VLDL very low density lipoproteins and kylomicrons is comparatively higher in diabetes इनका secretion जादा हो जाता है तो VLDL and kylomicron and triglycerols are increased इस वाई से अपने इतीन उक्तिनों increase कर जाते हैं ठीक हाई पर कॉल स्ट्रीमिया इस अलसो फिर्वेंटली सीन इन डाइप्रिस हाई पर कॉल स्ट्रीमिया भी अपने को देखने को मिलता है ठीक है इसी अपने को समझ में आ गई है और देखते हैं अपने यहां पर आप इस चार्ट बता देता हम पहले प्हले चार्ट यसी आपको इंसलीन डिक्रीज हो रहा है तो क्या हो इंसलीन डिक्रीज होगा तो बिलाड जो ग्लुकोस का अपते हो रहा था टिस्यू से वह क्यों हो जाएगा प्लाज्मा मामीनियसस का जो कंजन देशन था वह इंक्रीज हो जाएगा इस वहसे आपको ग्लुको नियोगेशन भी बढ़ जाएगा जब ग्लुकोस का पॉड़ए जाएगा अब ग्लुकोस का प्रोड़क्षण भी बढ़ गया तो पंसी डिफलप अपनी तो अपन ने क्या किया एक टापन ग्लुकोस का अपटेक ताइक टीच्टू से कम करवा देलें तो डारेक्ट बैसे इंक्रीज हो रहा है ग्लुकोस और दूसरा आपन साइड़ वाइस बहुत सारी रियक्शन करवा के साइकल करवा के ग्लुकोस बढ़ा दे रहे हैं तो यह तो अपने को मिलगे क्या हाइपर ग्लासीमिया जब इंसुलीन अपने डिक्रीज होगा तो अपके लिप्पॉलासीज बढ़ेगी ग्लुकोस से तो अपने को एनर्जी नहीं लेपाने तो अब अपने लिपट्स करके लिप्पॉलासीज होगा इस वज़े से प्लाज्मा में फिरी फैटी एसेट्स का मांट इंक्रीज हो जा ठीक है डीमिय मिल जाएगा मतलब ब्लेड में ट्राइग्रोस रोल का अमॉंट बढ़ जाएगा तो तीनों कंडिशन में आपको चार्ट से बता दें चार्ट से आपको ज्यादा याद होगा आगे जलते हैं लॉंग टर्म एफेक्ट ऑप डाइबिटीस डाइबिटीस के ल पारचीन देखने को मिल जाएगी आगे चलते हैं अपन मैनेजमेंट ऑफ डाइबिटीस को कैसे मैनेज कर सकते हैं पर पहला मैनेज करने का तरिका डाइटरी मैनेजमेंट टीक है पेसेंट कंजप्शन हाई प्रोटीन एंड फाइबर स्थ डाइट बिच रिच लोग इस डाइट मैं अपना लोग कैल दिखोना चाहिए मतलब लोग फेट एंड लोग कर्बात होना चाहिए गलात मजप्शन करने वाले ड्रक्स ऑर हाइपोग्लासमिक ड्रक्स और प्रॉड़ली क्लासिफाइग करें तू तू तैपस हुन करें जो पहला होता है वह अपना कौन सा सल्फोनिल यूरीज ठीक है इसमें क्या आता है अपना अपना एसीटा हैक्जामाइट ठीक है इसके बाद देखते हैं मैनेजमेंट इंसुलीन कुल स्क्नेट साथ कैसे मैनेजमेंट कर सकते हैं है अपना च Wij सब्सक्राइब कर 25-5 लाइटें वी मोडिफाइड होते हैं वो कि पहुत सारे घंटों तक काम कर सकते हैं तो यही का यही था पूरा डाइबटीस में तीक है मैंने आपको पूरा जबाइस करवा दिया है पुरा पढ़ा दिया है आप पढ़ लेना एक बाद जाके नोट से भी देख लेना तो और ज्यादा क्लियर हो जाएगा बाद अच्छे से पढ़ाई करो मेहनत करो थैंक यू फॉर बच्वें कीप लर्निंग